तो आज मैं आपके लिए लेकर आयू बहुत ही टेस्टी रेसेपी आलू टिक का दम बिर्यानी बिल्कुल इसका आलू टिक का मसाला बनाएंगे और इसमें स्मोक देंगे हम कोईले से बिल्कुल पुरानी टेखनीक से लेकिन टेस्ट में इसमें परफेक्ट आप एक बार यह टेस्व करेंगे तो आप बजार के बिर्यानी खाना भूल जाएंगे आये रैसेपूर्ट करते हैं लेकिन रैसेपा करने से पहले हमें सब्सक्राइब करना नहीं भूले अब सिपर्से पहले हम यह हूं कुछ ले लेकिन टुछ तो आप onion को थोड़ा छोटा देखें, medium size का मिर्च की तरीके से flex निकाल लेनी है onion की और सारे onions को इसी तरीके से रेडी कर लेना है, देखें तो अब मैं लेती हूं सिम्ला मिर्च तो शिम्ला मिर्च को लिया है मैंने और उसे भी मैं इस तरीके से चॉप कर लूँगी अब हम लेते हैं एक टामाटर यहां पर चार से पांच लोगों जतनी बिर्यानी बना रही हूं एक बार में तो आप वेजिटेबल स्ट्री अकॉर्डिंग एड्जेस्ट कर लिए जेगा जिस अकॉर्डिंग आप बिर्यानी बना रहे हों यहां पर मैंने लिए हैं कुछ उब कर लिया है मैंने तो सारी वेजिटेबल शॉप हो गई है तो अब हम बनाते हैं का मसाला तो सबसे पहले हम यहां पर लेंगे एक कप दही इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर भुनावा जीरा पाउडर थोड़ा सा गरम मसाला चाट मसाला बियानी मसाला तो गरम मसाला कम डालें अगर आप बियानी मसाला डाल रहे हैं बिर्यानी मसाला में भी सारे तेज मसाले होते हैं Salt as per your taste लैसून और अद्रक का पेस्ट फेलाने बीस्पून कि पर अच्छह से मिला लेंगे बिल्कुल जैसे हम पनीर टिक का बिर्यानी बनाते हैं यह आलू टिक का बिर्यानी है इसमें हम दम भी द्रगाते हैं यानकि स्मोक भी लगाते हैं बहुत टेस्टी बिर्यानी बनती है पेस्ट बनके रेडी है तो अब इसमें हम डाल देंगे सारी वैजी और हमारे उबलेवे और वन टेबल स्पून नीबू का रस और सारे इंग्रिडेटेटेंस को अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि सारी वेजेटेबल्स में बहुत अच्छे से सारी फ्लेवर्स एब्सॉब हो जाए तो हम अच्छे से सबको मिक्स करेंगे और इसको पंदरा मिनट के लिए मैरिनेट हो छोड़ देंगे तो यह देखें मैं आपको दिखाते हूं कितना अच्छा मसाला बनके रेडी है अब हम स्राइब कर देते हैं बिर्यानी का मसाला बनाने की तो यहां पर मैंने एक कड़ाय में लिया है तू टेबल स्पून ऑईल और तू टेबल स्पून घी जीरा थोड़ा अब जानी मसाले को 15 मिन्ट हो गए थे मेरे पर रखे वे तो उसे में डाल देती हूं सारे को हमारे ओल और गी की मिक्सर में सारा मसाला डालके लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है कब तक पकाना है जब तक की मसाला अपना कलर चाहिज़ ना कर लो और वैज़ेटिबल की तक हम ले लेते हैं यहां पर फ्रेश करियांडल और मिन्ट लीव यानिकी धनिया और पुदीने की फ्रेश पतियां उन्हें बारिक चॉप कर देंगे और हमने यहां पर देखें राइस लिया है तो राइस को मैंने हाज़ प्रॉप क हर सब्सक्ता की यहां पर मैं लिया है ड मॉसелिए कि अपर फ्रैज़ स्व्याइव मरें ठाड़ाने की सबस्तिए व्हुमाव करके रखेंगे सब कुर्र पहले से परके रखेंगे तो तो यहोग है जब मसाली आप बना सकते हैं तो मसाली के सज्बा है कि आदे निकाल के ब हम लेंगे असान रहें उसलेते ने टौ पर it Spring लगा देंगे हमारे हाफ को बास्मती राइस की यानि हमेशा प्रिफर कीजिए कि आप बास्मती राइस के साथ बनेगे बहुत अच्छा अपचा रूमा आता है अब इसके उपर वापिस लगा देते हैं हमारे आलू टिका मसाला की और अब हम लगा देते हैं धनिया और मिशना करें वापिस एक लेयर लगा दीजे चावल की और यहां पर मैंने केसर सोग मिलक रखा है यानि केसर को दूद में डाल के छोड़ दिया था गुंगने में यह बिल्कुल आप्शनल है आप चाहें तो डाल सकते हैं नहीं चाहें तो इसके भी कर सकते हैं थोड़ा रि दक्के पक्ने के छोड़ देते लो फ्लेम पे पांच मिनित के लिए तो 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 देखाते हूं आपको डखकन हटा के यह बिल्यानी आल्मोस्ट रह दिए आल्मोस्ट अभी पूरी रैडी नहीं हुई है अभी हमें इसमें स्मोक देना बात के तो एक छोटी से कर्टूरी इस पर्फेक्ट आइस के उपड़ यह गरम इस पर कोईला रखा है और इस पर मैं डालती हूँ घी और जैसे दुआ नहीं लगता है रक्कन से इसको कवर कर देजिए अच्छे से ताकि दुआ बाहर नहीं निकले बता है अगरे आशे छोड दीजे और अब हमारी आलो तिका दम बिर्याणी रेड़ी है मुझा प्रिवर यहां पर हैं वह के हैं कि में श्रीट पर्फेक्ट बिर्याणी आति से कहते हैं भोह आरकर आप बिड्यानी लवर है तो इस सर्व कीजिए गरम, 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 लाईतें के साथ में तो पसंद आती है तो जरूर बताएे करना नहीं बूलें उसे जरूर बताइए कि आपको इस रैशी लगे कर दो कि जो किपक अशू से कहा झालुंग gemacht